इस बाढ के पीछे की वजा है भारती जनता पार्टी और केंद्र सरकार की दिल्ली के प्रती दुर्भावना इस बाढ के पीछे वजा है मोदी जी और भारती जनता पार्टी के मन में छिपी हुई नफरत ये बाढ प्रायोजित बाढ है ये बाढ ये आबदा प्रायोजित की गई आबदा है वीजेपी के लोगों कि तुम्हारा मीम जनता के दिलों में बन रहा है तीनों रास्तों में अगर बराबर की आप पानी छोड़ते तो दिल्ली भी सुरक्षित रहता हर्याना भी सुरक्ष कि दिल्ली में पिछले तीन दिनों से बारिष नहीं हुई और अगर तीन दिनों से बारिष नहीं हुई तो बाढ़ का कारण क्या है इस बाढ़ के पीछे की वजा क्या है इस बाढ़ के पीछे की वजा है भारती जनता पार्टी और केंद्र सरकार की दिल्ली के प्रति दुर्भावना इस बार के पीछे वज़ा है केंद्र सरकार की दिल्ली को बरबात करने की साजिस इस बार के पीछे वज़ा है मोदी जी और भारती जंता पार्टी के मन में छिपी हुई नफरत जो कई बार ऐसी घटनाओं में निकल कर बाहर आती है ये एक आपदा के सिती है देश के किसी हिस्से में आ सकती है दूसरे हिस्सों में आपदा आती है हमारे मानी मुख्यमंत्री केजरिवाल जी सहयोग के लिए हाथ बढ़ाते हैं बताईए हम आपके लिए क्या कर सकते हैं केरल की सरकार हो या कोई दूसरे राजी की सरकार आज दिल्ली के अंदर बगएर बारिस के ये बार जो है और जो खत्रे के निसान से पानी उपर चला गया ये बार प्रायोजित बार है ये बार ये आपदा प्रायोजित की गई आपदा है मैं ये पूरे जिम्मेदारी के साथ आपको बताना चाहता हूँ और ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ कि आधनी प्रधान मंत्री जी तो पांच राज्यों को उनके हालत पे आनात छोड़के भाग गए फ्रांस वो तो सहर पे निकल गए फ्रांस की ऐसे समय में जब देश के पांच राज्यों उत्तर प्रदेश दिल्ली हरियाना पंजाब हिमाचल बार की तबाही जेल रहे हैं ऐसे समय में देश के प्रधान मंत्री भारत छोड़के फ्रांस की सहर पे निकल गए कोई बात नहीं लेकिन कम से कम अपनी पार्टी के नेताओं को तो समझा के जाते प्रधार मंत्री जी उनसे ये तो कहते कि ऐसी परिस्थिती में संबेदन शीलता दिखाओ लेकिन वही गंदी राजनीती वही घटिया राजनीती वही आरोग प्रत्यारोग मिल गया है मौका केजरीवाल को टार्गेट करो अरे अर्विंद केजरीवाल तो अपने मंत्रियों के साथ फील्ड पर मौझूद है बार्गरस छेत्रों का दोरा कर रहे हैं हमारे मंत्री सौरभ भारत द्वाज जी हों आतिशी हों रात रात भर इस बार की स्थिती को कैसे ठीक किया जाए लियंत्रित किया जाए उसके लिए काम कर रहे हैं हमारे विधायक हमारे पार्शद लोगों की सेवा में जुटे हुए बताईए आपको उत्तरदेश और हर्याना के मुख्यमंत्री कोई तस्वीर दिखी हो कहीं पर काम करते हो उनके मंत्री विधायक दिखे हो लेकिन एक काम पर लगा दिया मोदी जी ने कि बस मौका मिल गया है भले ही बरबाद होते हैं लोग बरबाद हो बार में डूब है मौका मिलगए टार्गेट करो बीजेपी वालों जट जाओ सब लोग तुम्हारा मीम्जनता के दिलों में बनरहा है जो ये काम कर रहे हो तूम हरयाना हत्नी कुन बैराज एक पानी दिल्ली की यमुना में आता है एक पानी उत्तरपदेश के रास्ते जाता है एक पानी कैनाल के रास्ते हर्याणा की तरफ जाता है बेतर ये होता कि बार की स्थिती थी तो तीनों रास्तों में अगर बराबर की आप पानी छोड़ते तो दिल्ली भी सुरक्षित रहता हर्याना भी सुरक्षित रहता और उत्तरपदेश का इलाखा भी सुरक्षित रहता लेकिन बीजेपी के मन में जो नफरत और दुर्भावना है उसके कारण उन्होंने सोचा कुछ भी हो जा है बस दिल्ली को बरबाद करना है यहीं पर पूरा पानी छोड़ दो और मैं पूरे लॉक सीट के साथ आपको बता रहा हूँ यह आप लोग चेक कर सकते हैं देख सकते हैं नव तारीक से लगातार हर्याना और उत्तर प्रदेश के तरफ जाने वाले पानी को रोग दिया गया और पूरा का पूरा पानी दिल्ली की तरफ छोड़ा गया नव तारीक से लगातार तेरा तारीक तक सारा का सारा पानी हतनी कुन बैराज से दिल्ली की तरफ छोड़ा गया कि दिल्ली को बार में जोग दो दिल्ली को डुबा देना है पूरी तरीके से यह तो बहुत अच्छा है कि अरविंद केजरिवाल जी की संबेदन शील सरकार है यहां पर कि पार्षद है हमारे कार करता है शो इन परिस्तितियों को नियंत्रत करने के लिए काम करने है वरना 78 से ज्यादा भयवा इस्थिति अगर पानी छोड़ने की है और पानी आ गया है यहां पर तो ऐसे में तो पूरी दिल्ली डूप जाती लेकिन ऐसा क्यों कर रहे हैं बीजेपी के लोग आपको भी साथ सांसद दिल्ली के लोगों ने जीता है आज बेतर होता, वो साथ उ सांसद हरियाना के सरकार से अपील करते है पनार्मंत्री जी से अपील करते खे बहीं पानी पर बराबर बर छोड़ा जा या सारा पानी दिल्ली के तरह क्यों छोड़ रहा है और यहां भी यूपी वाले रहते हैं, यहां भी हर्याना वाले रहते हैं और अगर आप तीनों तरफ पानी बराबर बराबर छोड़ते तो इतनी भयावा इस्तिती नहीं पैदा होती हर्याना भी डूब गया, उत्तर प्रदेश का नोड़ा पूरा का पूरा नोड़ा डुबा दिया आपने क्योंकि 230 किलोमिटर का रास्ता है पानी का और उस रास्ते में हर्याना भी आता है उत्तर प्रदेश भी आता है तो जो भी छेतर आएगा वो अगर आप एक तरफ पानी छोड़ेंगे तो वो डूबेगा तो यह तो बंदर के अस्तूरे वाली कहानी हो गई कि एक तरफ बंदर जो है वो अस्तूरा राइट मारता है फिर लेट मारता है फिर अपने उपर मार लेता है तो दिल्ली को बरबाद करने के चक्कर में आपने हर्याना भी बरबाद किया, उत्रप्रदेश भी बरबाद किया, अगर तीनों राज्यों के चीफ सेकेटरी आपस में बादचीत करते, डिजास्टर मैनेजमेंट के लोग आपस में बादचीत करते, और ये पानी का डिस्ट्रवियूशन बराबर बराबर से होता, तो साइद ये बाड़ के इस्थिती, दिल्ली को भी नहीं जहिलनी पड़ती, इतनी भयावा इस्थिती, उत्रप्रदेश और हर्याना को भी नहीं जहिलनी पड़ती, और नव तारिक से मैं फिर दोरा दे रहा हूं, नव तारिक से तेरा तारिक तक, लगाता सारा पानी सिर्फ और सिर्फ दिल्ली की तरफ छोड़ा गया यह लाकसीट चिला-चिला कर बोल लिगा क्यों इतनी नफ्रत है बीजैपी वालको दिल्ली से, अब मैं आपको दो वीडियो दिखाता हो यह इस्टन कनाल है, हत्नी कुंट से इस्टन कनाल और आगे दिखाईए यह सारा पानी दिल्ली की तरफ छोड़ा जा रहा है यह भी वेस्टन कनाल में जो हर्याना की तरफ जाता है, इसमें भी 13 तारिक को पानी छोड़ा गया, उसके पहले 9 से 13 तरफ जब हम लोगों ने कहा तब बहुत कम मात्रा में पानी छोड़ा गया, जबकि तब यह पूरी बात बताने का मकसद यह था, कि दिल्ली की बाढ़ प्रायोजित बाढ़ है, यहां पे बारिस नहीं हुई है,